नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका आज के Current Affairs Discussion में। डेट क्या है आज की? डेट है 18 November 2024। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट कर लेते हैं। तो डिस्कशन तो बाद में करना, पहले है ना ये पीडीएफ वगैरह भी चाहिए होगी आपको। तो ये रहा हमारा Telegram channel, इसको ज्वाइन कर लेना। मैं नहीं कह रहा करो ज्वाइन करो, पर यहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी, इसलिए ज्वाइन कर लेना, ठीक है, आपके काम की चीज़ है। तो पहले आर्टिकल की बात कर लेते हैं, अब टाइम वेस्ट नहीं करेंगे ज़्यादा। और पहला आर्टिकल है वो बुलडोजर कल्चर के बारे में। अब इसको हम यहाँ डिस्कस नहीं कर रहे हैं, क्यों नहीं कर रहे हैं यहाँ पे डिस्कस? तो देख क्यों रखा आपको डिस्कस ही नहीं करना तो, क्योंकि इसको हम अलग से डिस्कस कर चुके हैं और ये काफ़ी अच्छा आर्टिकल है। upsc है ना, मेंस में इससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकती है, तो इसलिए इसको डिटेल से देखा है तो वहाँ पर आप यह हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ जाके इसको देख सकते हो। तो इसको हम यहाँ नहीं देखेंगे। तो ये हो गया पहला आर्टिकल, ठीक है जी, ये काफ़ी अच्छा आर्टिकल था ये, तो यहाँ पे हम देखेंगे नहीं। इसके बाद में चलते हैं हमारे दूसरे आर्टिकल की ओर, और ये रहा हमारा दूसरा आर्टिकल। दूसरा आर्टिकल किसके बारे में? यमुना फ्लड प्लेन के बारे में है। यहाँ पर हम बात करेंगे यमुना रिवर के बारे में बात करेंगे, एनजीटी के बारे में बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पर एनजीटी का भी देखो जिक्र हुआ है, क्योंकि एनजीटी ने है ना कुछ रिप्लाई दिया है यमुना फ्लड प्लेन का जो कंस्ट्रक्शन हो रहा था उससे संबंधित। तो एनजीटी और यमुना दोनों के बारे में बात करेंगे। फ्लड प्लेन यानी जहाँ पर बाढ़ आती है ना, उसको बाढ़ का जो मैदान होता है उसे फ्लड प्लेन कहा जाता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे। ये एग्जाम में मेंस में ज़्यादा नहीं, प्रीलिम में ज़्यादा काम आ सकता है, तो इसलिए हम बात कर लेंगे इसके बारे में। तो पहले बात करते हैं यमुना रिवर के बारे में, ठीक है जी। इसमें कुछ कुछ पॉइंट आपको याद होने चाहिए। क्या पॉइंट है? पहले तो यमुना जो रिवर है वो ओरिजिनेट कहाँ से होती है, ओरिजिनेट कहाँ से होती है यानी कि इसका उद्गम कहाँ होता है। तो पहला पॉइंट आपको ये पता होना चाहिए, यमुना का उद्गम है वो उत्तराखंड, उत्तराखंड में एक हिमालयन है, ट्रांस हिमालय, मतलब लास्ट वाला जो हिमालय है ना, वहां पर एक माउंटेन है, पर्वत है। कौन सा पर्वत है? इसका नाम है बंदरपूंछ। तो पहला पॉइंट आपको याद होना चाहिए, बंदरपूंछ पर्वत। यहाँ पर एक ग्लेशियर है, कौन सा ग्लेशियर है? ठीक है, यमुनोत्री ग्लेशियर, यमुनोत्री ग्लेशियर। बंदरपूंछ पर्वत में यमुनोत्री ग्लेशियर से उद्गम होता है किसका? यमुना रिवर का। ठीक है जी, बात समझ में आ गई। उत्तराखंड, बंदरपूंछ, यमुनोत्री से निकली यमुना। यहां से निकलते हुए अब ये कौन कौन से राज्य से होकर बहती है, ये चीज भी आप याद रखना। तो ये पहले यूके उत्तराखंड याद रहेगा ही रहेगा, क्योंकि उत्तराखंड से ओरिजिनेट होती है। उसके बाद में ये जाएगी हिमाचल प्रदेश में, उसके बाद में ये आ गई हरियाणा में, उसके बाद में ये चली गई दिल्ली में, उसके बाद में ये चली गई यूपी में। तो ये राज्य आपको याद होना चाहिए, यूके, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, यूपी, यहाँ से होके ये बहती है। तो ये चीज़ आपको याद रहेगा। यूपी में ये इलाहाबाद में जाके मिल जाती है गंगा में। गंगा की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है वो यमुना ही है। तो गंगा, गंगा की सबसे बड़ी सहायक रिवर कौन सी है? वो यमुना ही है। कंफ्यूज ना होना, वैसे आपको पता है, ये तो बेसिक सा फैक्ट है, क्या ही पढ़ोगे इसको, ठीक है जी। अब यमुना की कुछ सहायक नदियों के बारे में कुछ बात करें तो यमुना देखो यहाँ से निकलती है उत्तराखंड से, तो यहाँ पर है ना राइट साइड में। अब एक, एक और चीज़ आप याद रखना, upsc ऐसे भी घुमा के क्वेश्चन पूछ सकती है कि भाई यमुना की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है, तो ये चीज़ें भी आप माइंड में रखना। तो यमुना की राइट बैंक में है ना सबसे पहले ट्रिब्यूटरी आती है टोंस रिवर, ठीक है, ये टोंस उत्तराखंड से ही निकलती है और यमुना की सबसे बड़ी राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी है टोंस रिवर, ये आपको पता होना चाहिए। अब लेफ्ट बैंक के बारे में बात करें तो लेफ्ट बैंक आपको ना सीरीज वाइज याद होना चाहिए। सीरीज वाइज कैसे, कौन सी नंबर वाइज, पहले कौन सी आ रही है, बाद में कौन सी आ रही है, ये चीज़ें भी आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख लो, यहाँ से यमुना का ओरिजिनेशन हुआ है, ठीक है, यहाँ से कौन कौन सी, यहाँ पे यूके है, यहाँ पे हिमाचल प्रदेश है, फिर यहाँ पे हरियाणा आ गया, यहाँ पे ये दिल्ली आ गया, फिर ये यूपी आ गया, ये इलाहाबाद में जाके किसमें, गंगा में मिल जाती है, ये इधर से गंगा आ रही है, ठीक है। अब इसकी ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है, ये टोंस रिवर है, तो पहले इस पर टोंस मिल गई, अब ये चंबल यहाँ पे मिल रही है, ये रही चंबल। तो चंबल कैसे, पहले नंबर पे चंबल। अब यहाँ पे लेफ्ट बैंक की बात हो रही है तो लेफ्ट बैंक में पहली कौन सी मिली है, लेफ्ट में, लेफ्ट में पहली मिली है चंबल, दूसरी कौन सी मिली है सिंध, तीसरी कौन सी मिली है बेतवा, चौथी ये बेतवा की सहायक है धानस, धानस है बेतवा की सहायक है, ये यमुना की नहीं है, तो बेतवा और कैन, चंबल, सिंध, बेतवा और कैन, ये चारों रिवर ऐसे लाइन वाइज, ये याद रखना क्रम कौन सा है। यहाँ पूछ लेंगे वेस्ट टू ईस्ट में यमुना में मिलने वाली रिवर कौन सी है, तो क्रम वाइज ऐसे ऐड करना होगा ना, तो आपको ऐसे ऐड करना है Chambal, Sindh, Betwa, Ken, C S B K, C S K याद रखना, बीच में बी को ऐड कर देना, तो सी एस बी के। यहाँ पे चंबल की कुछ ट्रिब्यूटरी दे रखी है, यहाँ पे बनास है, काली सिंध है, पार्वती है, ये चंबल की सहायक नदियाँ हैं। तो ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। लेंथ कितनी है, तेरह सौ किलोमीटर समथिंग लेंथ है, तो लेंथ आपको याद रखने की आवश्यकता है नहीं, कुछ ये पॉइंट हमने याद रखना। अब इस पर कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ है, ये आपको पता होना चाहिए कि यमुना रिवर पर कौन कौन सी सिटीज़ है, ठीक है, कौन कौन सी है इसके किनारे पर सिटीज़ है। तो पहले दिल्ली आपको याद रह जाएगा, कोई कन्फ्यूजन नहीं है। आपको आगरा याद रह जाएगा, इसमें कन्फ्यूजन नहीं होगा। मथुरा याद रह जाएगा, इसमें कन्फ्यूजन नहीं होगा। इलाहाबाद याद रह जाएगा, इसमें मतलब प्रयागराज आपको याद रह जाएगा, इसमें कन्फ्यूजन नहीं होगा। लेकिन कुछ ऐसे सिटी और है जो आपको कन्फ्यूज कर सकती है, जैसे कौन कौन सी सिटी है, ये देखो दिल्ली, नोएडा, मथुरा, आगरा और ये रहा इलाहाबाद यानी प्रयागराज, ये आपको याद रह जाएगी। बट ये बागपत है, ठीक है, और ये इटावा है, फिरोजाबाद है, हमीरपुर है, ये कंफ्यूज कर सकते हैं, तो इनका भी एक बार माइंड में रखना। अब इसके फ्लड प्लेन काफ़ी उपजाऊ है, यहाँ पे जो बाढ़ का मैदान है ना काफ़ी उपजाऊ है, यहाँ पे एग्रीकल्चर के लिए बहुत अच्छी ज़मीन है, तो ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। और ये हमने यमुना के बारे में देख लिया। अब देख लेते हैं हमें एनजीटी के बारे में, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। तो सबसे पहले इसकी स्थापना क्यों की गई थी, काम क्या करता है और ये किस प्रकार की बॉडी। अब इस पर क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, यूपीएससी है ना, कुछ भी क्वेश्चन हो सकती है, तो आप ये मत सकते हो ना क्वेश्चन क्या क्या बन सकता है, पर हम बेसिक बेसिक देख लेते हैं जितना हम पढ़ सकते हैं, जितना याद रहता है। तो सबसे पहले इसकी स्थापना की गई थी एक अधिनियम के माध्यम से। कौन से अधिनियम के माध्यम से इसकी स्थापना की गई थी? वो है national green tribunal act. National green tribunal act 2010, इसके तहत इसकी स्थापना की गई थी। इसका मतलब है ये एक वैधानिक निकाय है, यानी कि ये एक स्टेचरी बॉडी है। कि क्यों इसकी स्थापना एक अधिनियम के माध्यम से की गई थी। आपको ये तो पता होगा स्टेचरी बॉडी क्या होती है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी क्या होती है, ठीक है, एग्जीक्यूटिव बॉडी क्या होती है, तो ये चीज आपको पता होगा। ये एक स्टेचरी बॉडी है क्योंकि इसकी स्थापना एक एक्ट के माध्यम से हुई थी। कोई भी बॉडी है ना अधिनियम के द्वारा बनाएगी तो वो एक स्टेचरी यानी वैधानिक बॉडी होगी। तो इसकी स्थापना राष्ट्रीय गृह अधि-, अधिकरण अधिनियम के माध्यम से हुई थी 2010 में, इसलिए ये एक वैधानिक बॉडी है। काम क्या करती है, काम क्या करेगी? पर्यावरण का संरक्षण करना है, प्राकृतिक जो संसाधन होते हैं नेचुरल रिसोर्सेज उनका संरक्षण करना है, ये सारे काम है। देखो आप थोड़ा सा माइंड लगाओगे तो आपको काम समझ में आएगी, आपको जो याद करने लायक फैक्टर वो करने, फालतू दिमाग नहीं लगाना भाई, सारी चीजें याद रहेगी भी नहीं, कितना भी कर लो सारी चीजें याद नहीं रहेगी। जो बेसिक बेसिक चीजें याद रख सकते हो इतनी रख लो बस, बहुत है, इसमें ही क्वेश्चन आपका आ जाएगा और आप आंसर दे दोगे। अब ये चीज हमने देख ली कि ये अधिनियम के माध्यम से बनी थी, सिंपल चीज थी। ये अधिनियम को रटने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि नेशनल हरित अधिकरण यही इसका नाम है और यही अधिनियम का नाम है, इसमें क्या रटना भाई, कुछ नहीं रटना है, सिंपल बात है। और उसके बाद में यहाँ पर बात हो रही है कौन कौन से काम के, पर्यावरण का संरक्षण करेगी भाई, उसी के लिए तो बनाई गई है। यहाँ पे प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण करेगी, उसी लिए तो बनाई गई, और करेगी क्या ये, ठीक है जी, सिंपल सी बात है। इसके अलावा भारत के अलावा दो देश है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, ये दो देश हैं जिसमें पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए, पर्यावरण का संरक्षण करने के लिए इस प्रकार की बॉडी बनाई गई है। अब इस फैक्ट को आप कैसे यूज कर सकते हो, आप एनवायरनमेंट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन को डील कर रहे हो, मेंस में आंसर राइटिंग कर रहे हो, यहाँ पे वहाँ पे लिख रहे हो, तब आप ऐसे एग्जाम्पल दे सकते हो कि भारत है ना पर्यावरण के लिए कितना सजग है और पर्यावरण के लिए कितना काम कर रहा है कि इसने एक से अलग से अधिकरण बनाया, एक अलग से ट्रिब्यूनल बनाया है। और भारत ऐसा करने वाला तीसरा देश है जो कि अलग से ट्रिब्यूनल बनाता है पर्यावरण के संरक्षित करने के लिए। इस प्रकार के आप एग्जाम्पल दोगे ना तो ये एग्जाम्पल बहुत ही ज़्यादा अच्छे रहते हैं और आपके नंबर एडिट कर सकते हैं, ठीक है, ये आपको आइडिया होना चाहिए। अब ये है ना सात एक्ट, सात अधिनियम है, उनके द्वारा ताकत मिलती है। भाई आप ऐसी क्या-क्या चीजें खाओगे जिसके द्वारा आपको ताकत मिलेगी, बॉडी मिलेगी।
बॉडी बनेगी आपकी, तो कुछ तो आपके पास में रिसोर्सेस होंगे, कुछ आप जो ऐसे पोषक तत्व खाओगे, न्यूट्रिएंट्स खाओगे जिसकी आपकी बॉडी बनेगी। तो ये जो अधिकरण है ना, ट्रिब्यूनल है, इसको भी बॉडी बना लेने के लिए कुछ तो चाहिए, पावर के लिए कुछ तो चाहिए। तो हमने सात अलग अलग अधिनियम है उनके द्वारा इसको पावर दे रखी है। अब ये सात अधिनियम कौन कौन से, क्या इसको याद रखना है, याद रखना ही पड़ेगा। upsc इससे संबंधित क्वेश्चन ऑलरेडी पूछ चुकी है और ऐसा नहीं कि एक बार पूछी upsc नहीं पूछेगी, इसी से रिलेटेड कोई घुमा के फिरा के upsc क्वेश्चन फेंक देगी आपके मुंह पर और आपको आंसर आएगा ही नहीं। इसलिए सात अधिनियम को याद रखना है। अब देखो कंफ्यूजन यहाँ तो होगी नहीं, क्योंकि पहले जल वाला अधिनियम वाटर एक्ट आपको याद नहीं रहेगा, याद रह जाएगा भाई वाटर एक्ट है तो ये तो स्पेसिफिक होगा ही होगा, ये भी हो जाएगा। जल उपकर अधिनियम ये भी हो जाएगा, वन संरक्षण अधिनियम भी हो जाएगा, वायु अधिनियम भी हो जाएगा, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम भी हो जाएगा। ये दो अधिनियम आपको कंफ्यूज करेंगे। एक क्या बीमा अधिनियम है इसमें आ सकता है, तो ये भी आया है, इसको भी याद रखना। और जैविक विविधता का अधिनियम, पहले जल, जल उपकर, वन संरक्षण, वायु अधिनियम, पर्यावरण अधिनियम, ये चार पांच तो याद रखने की आवश्यकता नहीं क्योंकि ये तो बिल्कुल याद हो जाएंगे। तो देखिए एक है सामाजिक सार्वजनिक दायित्व बीमा अधिनियम और जैविक विविधता का अधिनियम, ये दोनों थोड़ा कंफ्यूज कर सकते हैं, तो इसको एक बार माइंड में रखोगे तो आपका आंसर मिल जाएगा। अब ये हमने देख लिए हैं। अब इसमें अगर किसी भी को दाखिल करना होता है ना अपना आवेदन, तो छः महीने के भीतर इसको निपटान करना होगा उस आवेदन का। ये पॉइंट भी आप याद रखना। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, ये पॉइंट भी याद रखना। मेंबर कितने होते हैं? मेंबर मिनिमम दस होने चाहिए, दस होने चाहिए न्यायालय की ओर से, मतलब जुडिशियल मेंबर होने चाहिए, और दस होने चाहिए वो स्पेशलिस्ट यानी कि विशेषज्ञ होने चाहिए। ये तो मिनिमम है, मैक्सिमम बीस बीस होने चाहिए, यानी मैक्सिमम चालीस और मिनिमम बीस ये मेंबर इसमें होने चाहिए, दस न्यायालय से और दस होने चाहिए स्पेशलिस्ट, ठीक है। तो बीस और बीस चालीस वैसे होने चाहिए, मिनिमम बीस मेंबर इसमें होने चाहिए। अब क्या जो ये निर्णय देती है, क्या ये अपने जजमेंट देती है, ये सामने वाली पार्टी पर बाध्यकारी होते हैं, क्या ये बाइंडिंग होते हैं? तो हाँ, इसके निर्णय हैं वो बाध्यकारी होते हैं, इसके निर्णय हैं वो बाइंडिंग होते हैं। ऐसे भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्या एनजीटी ने निर्णय दिए वो बाध्यकारी है? तो हाँ, एनजीटी ने निर्णय दिए वो बाध्यकारी है, बाइंडिंग है। तो आपको ये पॉइंट पता होना चाहिए। और ये अपने निर्णय का, अपने जजमेंट का खुद रिव्यू कर सकती है, इसने जो भी निर्णय दिया उसकी खुद समीक्षा कर सकती है, ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब कुछ इसने निर्णय दे दिया है और आप इसके निर्णय से, इसके जजमेंट से खुश नहीं हो, तो नब्बे दिनों के भीतर, नाइन्टी डे के अंदर अंदर आपको जाना होगा कहाँ? सुप्रीम कोर्ट में। तो नब्बे दिनों के भीतर आप सुप्रीम कोर्ट में जाओ, इसके निर्णय को चुनौती दो और अपना जो भी है फैसला वो सुन के आ जाओ। अब ये एक क्वेश्चन है, इसको देख लेना तो आपको समझ में आ जाएगा कि उस किस प्रकार के क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं। यमुना के बारे में क्वेश्चन है, यमुना कहाँ से निकलती है? यमुनोत्री बंदरपूंछ ग्लेशियर से निकलती है, पॉइंट सही है, बिल्कुल सही है। उत्तरी मैदानों में गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है, सही है बिल्कुल। टोंस इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है, बिल्कुल सही है। तो इनमें से तीनों कथन होंगे सही, क्योंकि क्वेश्चन को सॉल्व करते टाइम ये जरूर देख लेना, करेक्ट पूछा गया है, अनकर, ए, क्या इनकरेक्ट पूछा गया है, ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए, तो आपका आंसर है गलत होने की संभावना नहीं होगी। ठीक है, कई बार ये सत्य और असत्य में आपके क्वेश्चन गलत हो जाते हैं आंसर आते हुए भी। तो ये पॉइंट हो गया हमारी गंगा के बारे में। नेक्स्ट इन्फ्लेशन के बारे में आर्टिकल है पर नहीं डिस्कस करेंगे भाई, डिस्कस ही नहीं कर रहा तो रखा क्यों है, रखा तो इसलिए कि दे रखा था और मैंने रख लिया। अब डिस्कस क्यों नहीं करना है, डिस्कस इसलिए नहीं करना है क्योंकि यहाँ जो पॉइंट दे रखे हैं ना वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है कि जिसको हम डिस्कस करेंगे। इसके लिए एक अलग से आर्टिकल आएगा कोई अच्छा सा, तो पूरा पूरा टॉपिक ही डिस्कस करेंगे। यहाँ ओनली इन्फ्लेशन की बारे में बात हुई है, यहाँ सीपीआई के बारे में नहीं बात हुई है, डब्ल्यूपीआई के बारे में बात नहीं हुई है, इन्फ्लेशन को कितने बीच में रखना है वो क्या चीज़ है वो नहीं हुई है, सिक्स परसेंट के बीच में रखना है तो कैसे रखना है वो इसमें नहीं है, कितने टाइम तक रखना है वो बात नहीं हुई है, आरबीआई का क्या रोल है वो बात नहीं हुई है, तो हम इसको कैसे डिस्कस करेंगे। तो ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है, तो इसको एक पॉइंट से समझ के मतलब नहीं होगा। एक टॉपिक हो, एक टाइम में बैठो, खत्म करो। ये तो रोज रोज न्यूज में आएंगे, रोज रोज थोड़ी खत्म करने बैठेंगे। आज इसने कुछ बोल दिया, कल उसने कुछ बोल दिया, हम नहीं देख सकते। हमने टॉपिक उठाया, खत्म किया, मुंह पे मारा और आगे बढ़े, और हम आगे बढ़ गए इस टॉपिक से। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो डीलिमिटेशन से संबंधित है। डीलिमिटेशन का मतलब क्या होता है जी? डीलिमिटेशन का मतलब होता है परिसीमन। अब परिसीमन क्या होता है? आपका कोई भी जो लोकसभा क्षेत्र होगा, ठीक है, ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एमपी जहां से चुनाव लड़ता है उसे कहा जाता है लोकसभा क्षेत्र। ठीक है जी, ये आपका एरिया है, ये आपका लोकसभा क्षेत्र है। अब यहाँ से आपका एमपी चुनाव लड़ता है, इसे कहा जाता है लोकसभा क्षेत्र। अब इसका है ना, पहले क्या होता है, हर दस साल में होती है जनगणना, हर जनगणना के बाद में परिसीमन होता था, यानी कि ये जो लोकसभा क्षेत्र है ये जनसंख्या के अकॉर्डिंग है, घटेगा बढ़ेगा, किसी एक जिला को बना के बना लिया, किसी दो जिलों को मिलकर बना लिया, ये परिसीमन होता था। यानी कि जनगणना के बाद में परिसीमन होता था, यानी लोकसभा जो क्षेत्र था उसकी सीमा को घटाया बढ़ाया जाता था, इसे कहा जाता था परिसीमन। बट बाद में क्या हुआ, ये नाइनटीन सेवेंटी सिक्स तक तो चला रहा, लेकिन बाद में इंदिरा जी ने क्या किया, इंदिरा जी ने, आई जी ने, इंदिरा गांधी जी ने इसे चेंज कर दिया, यानी कि इसे रोक दिया। काफ़ी सालों तक इंदिरा गांधी जी ने इस पर फैसला नहीं लिया। क्यों फैसला नहीं लिया? देखो भाई क्या दिक्कत थी, हमारी पॉपुलेशन है ना वो तो बढ़ती जा रही थी, जनसंख्या हमारी बढ़ रही थी, बट कौन से राज्यों की बढ़ रही थी? ये हिंदी बेल्ट के राज्य है ना, UP, Bihar, Rajasthan, most of UP Bihar, इनकी राजस्थान, इनकी है वो जनसंख्या बढ़ रही थी। बट जो साउथ बेल्ट के हैं उनकी जनसंख्या है वो स्थिर हो चुकी थी, उन्होंने अच्छे काम किए, जनसंख्या कंट्रोल कर लिया। अब अगर परिसीमन होती है, ठीक है, तो अब ज़्यादा सीटें किसको मिलेगी? ऑब्वियस है हिंदी बेल्ट के राज्यों को, नॉर्थ बेल्ट के राज्यों को ज़्यादा सीटें मिलेगी, साउथ बेल्ट के राज्यों को कम सीटें मिली, यानी कि उनका है वो रिप्रेजेंटेशन कम रह जाएगा। हिंदी बेल्ट के राज्य है वो तय करेंगे कि किसकी सरकार बनेगी। अब इससे किसको नुकसान हो रहा है? साउथ बेल्ट के राज्यों को नुकसान हो रहा है। अब इससे क्या हुआ, इससे इंदिरा जी ने लगा, इंदिरा जी को लगा कि भाई ये तो हो रहा है गलत, उनको फायदा हो नहीं रहा है, वो कर रहे हैं विरोध। तो कुछ समय के लिए ये परिसीमन है, इसको रोक दिया जाए। आगे जाके हिंदी बेल्ट के राज्य वहाँ पे भी जनसंख्या कम होगी। इंदिरा जी ने भी प्रयास किए थे जनसंख्या रोकने के लिए, आपको पता ही होगा। तो वो सारी चीज़ें देखते हुए परिसीमन को काफ़ी समय तक रोक दिया गया। बाद में 2001 में अटल जी की गवर्नमेंट थी, इन्होंने भी इसको रोक दिया गया। अभी मोदी जी ने भी 2029 तक परिसीमन को रोक दिया है। ठीक है जी, तो ये परिसीमन का थोड़ा बैकग्राउंड था कि पहले 10 साल में होता था, अभी ये रोक दिया है। हमारे संविधान के आर्टिकल बयासी, एट्टी टू में इसके बारे में वर्णन किया गया है कि हर साल में, हर 10 साल बाद में परिसीमन होगा, लेकिन अभी इसे बार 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 में निलंबित किया जा रहा है। तो ये बैकग्राउंड आपको समझ में आ गया होगा। परिसीमन हमने देख लिया है, डिलिमिटेशन इंग्लिश मीडियम एक देख लो, ये होता परिसीमन। Rewarding parliamentary constituency India पर पॉपुलेशन चेंज किया जाता है, परिसीमन कहा जाता है। जनसंख्या परिवर्तन के अनुसार संसदीय निर्वाचन क्षेत्र में पुनर्निर्धारण करना परिसीमन है। ये बयासी आर्टिकल 82 में यह दे रखा है। और परिसीमन है दो हज़ार उन्नीस सौ छिहत्तर और 2001 में अटल बिहारी दोनों के द्वारा इसे निलंबित किया गया था, हम देख चुके हैं। 29 तक मोदी जी ने निलंबित कर दिया है। परिसीमन के क्या क्या भाग हैं, अब हम बात कर लेंगे इसमें क्या क्या चैलेंजेज आते हैं और इसके क्या एम है। एम कुछ नहीं है, क्यों किया जाता है, क्योंकि हमारे संविधान में ये वर्णित किया गया है लोकसभा सीटों का पुनर्मूल्यांकन होगा, ये हमारे संविधान में दे रखा है, इसलिए हम इसका बार बार करते हैं। निलंबन क्यों कर रहे हैं, हमने देख लिया, जनसंख्या स्थिर करने के लिए। चैलेंज क्या है, पहला है जनसंख्या की असमानता है, जनसंख्या है वो असमान है। देखो डेमोग्राफिक ये रहा डिस्पैरिटी, साउथ है और ये नॉर्थ है, यहाँ पर जनसंख्या स्थिर है, यहाँ जनसंख्या बढ़ गई है, तो इसे कहा जाता है डेमोग्राफिक डिस्पैरिटी या फिर जनसंख्या, जनसंख्या की असमानता कहा जाता है। इस यहाँ पर एक वर्ड आता है total fertility rate, T F R. T F R यानी कितने बच्चे जन्म ले रहे हैं। तो यहाँ पर जो साउथ के राज्य हैं वहाँ पर टी एफ आर है वो कम है, नॉर्थ के राज्य वहाँ पर टी एफ आर ज़्यादा है, इसलिए उनको फ़ायदा नहीं होता है। ठीक है जी, तो इसका फ़ायदा नुकसान किसको होगा, यहाँ पर सीटों का जो आवंटन होगा वहाँ पर ये देखने को मिलता है इसका असर। साउथ का अभी जो प्रतिनिधित्व है, रिप्रेजेंटेशन है, वो 25% है। साउथ के राज्य है ना, वहाँ से 25% सीटें आती है, जबकि नॉर्थ के राज्य है वहाँ पर कितनी आती है, 40% सीटें आती है। अगर अभी जो डिलिमिटेशन किया गया, परिसीमन किया गया, तो ये यहाँ पर स्थिति हो जाएगी 60%, कहाँ की, नॉर्थ वालों की, साउथ के ले जाएंगे 17%। तो ये इनके साथ में भेदभाव ही है ना, तो इस भेदभाव को कम करने के लिए इसमें रोका गया। ये तो पहला चैलेंज देख लिया, जनसंख्या की असमानता। इसके अलावा दूसरा चैलेंज क्या है, दूसरा चैलेंज है आर्थिक और राजकोषीय असंलग्न, असंतुलन। आर्थिक और राजकोषीय मतलब इकोनॉमिक ये वायबल नहीं है, और हमारे जो फिजिकल डेफिसिट है उस पर ये बर्डन बढ़ता है, फिजिकल पर बर्डन पड़ता है, मतलब भार पड़ता है, हमारे पास इतने पैसे है नहीं तो कहाँ से लाए पैसे। साथ ही साथ में हमारे है ना एक फाइनेंस कमीशन के बारे में आपने नाम सुना होगा, वो करता है पैसों का बंटवारा करता है, सिंपल भाषा में बोले तो।
पैसों का बंटवारा कैसे करता है, केंद्र सरकार के पास में कितने पैसे आए वो एक तो बढ़ते हैं ऊपर से नीचे की ओर, एक राज्यों की ओर आपस में बढ़ते हैं, मतलब यहाँ ये केंद्र है और यहाँ सारे स्टेट है, तो एक ऐसे बंटवारा होगा। इतने साठ रुपये केंद्र सरकार के पास रहेंगे, चालीस रुपये वो राज्यों के पास में। इस चालीस रुपये का भी जैसे कि यूपी है, बिहार है, राजस्थान है, तमिलनाडु है, इनमें भी बंटवारा कैसे होगा, इस प्रकार से भी होता है। तो इसमें है ना जनसंख्या को जब काउंट किया जाता है ना तो यूपी बिहार को ज़्यादा फायदा होता है, तमिलनाडु केरल को कम फायदा होता है। ये बात कही जा रही है राजकोषीय असंतुलन के बारे में, तो इसका असर भी देखने को मिलता है। इसका चैलेंज एक और किस पे पड़ता है, इसका चैलेंज है हमारे फेडरल सिस्टम, हमारा संघीय स्वरूप है उस पे है। हमारा देश एक संघीय देश है, यानी कि राज्य केंद्र सब साथ में मिलकर काम करते हैं, राज्य और केंद्र है वो अपनी अपनी पावर शेयर करते हैं, इसे संघीय देश कहा जाता है और ये अच्छे से काम कर रहा है। लेकिन इस प्रकार की जब देखने को मिलता है परिसीमन से नॉर्थ बेल्ट को ज़्यादा फायदा हो रहा है, साउथ बेल्ट को कम फायदा हो रहा है, तो वो उसका विरोध करते हैं। इससे क्या होगा, हमारा जो फेडरल स्ट्रक्चर है, हमारा संघीय स्वरूप है, वो खतरे में आ जाएगा, हमारा देश खतरे में आ जाएगा। तो क्या काम है ऐसी परिसीमन का, हटा दो परिसीमन को। परिसीमन को हटा तो नहीं सकते, पर हम ये तो कर सकते हैं ना कि इसको थोड़ा कम करें, इसमें थोड़े सुधार करें, तो ये हमारी संघीय चिंता है उसको कम करने में भूमिका निभा सकता है। तो यहाँ पे यही लिखा है, संघवाद में भाषाई आधार पर राज्यों को बनाया गया था और आज के टाइम ऐसा देखने को मिलता है, परिसीमन हुआ तो ये विवाद और बढ़ जाएगा। ये ये देखो असमानता, हितधारक असमानता कैसे, हिंदी बेल्ट को कम ज़्यादा फायदा, गैर हिंदी को कम फायदा, ये सेम सेम टॉपिक रिपीट हो रहा है, बस यही बात है। यहाँ पर बहुसंख्यकवाद का भी एक पॉइंट दे रखा है। बहुसंख्यकवाद मतलब जिसकी पॉपुलैरिटी ज़्यादा है, जिसकी पॉपुलेशन ज़्यादा है उसको ज़्यादा फायदा, जिसकी पॉपुलेशन कम है उसको कम फायदा। इसका मतलब है बहुसंख्यक होता है, मेजोरिटी को ज़्यादा फायदा हो रहा है। तो ये भी प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिलती है। घुमा फिरा के सेम सेम पॉइंट है वो रिपीट की जा रहे हैं, इसको आप यूज कर सकते हो। वे फॉरवर्ड में क्या है, कुछ समय तक निलंबन सही है, ठीक है। अभी जो निलंबन कर रखा है पच्चीस सालों के लिए ये सही है, क्योंकि एक टाइम के बाद में जनसंख्या जब स्थिर हो जाएगी, जनसंख्या बढ़नी कम हो जाएगी, तब जाके आप परिसीमन कर सकते हो। जनसंख्या बढ़ाने, जनसंख्या रोक लगाने पर सरकार को कदम उठाने चाहिए, इसलिए है इस पर रोक लगा दो। सीटों का जो पुनर्वितरण है वो इस पर भी अस्थायी रोक लगा दो, अस्थायी नहीं स्थायी रोक लगा दो, काफ़ी समय तक सीटों का आवंटन होना ही नहीं चाहिए। साथ ही साथ में विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन भी फोकस करो। डिसेंट्रलाइजेशन मतलब केंद्र को है ना कुछ पावर है वो राज्यों को देनी चाहिए। राज्यों के पास पावर होगी तो राज्य है उनको ऐसा नहीं लगेगा कि सेंटर हमारे पास में भेदभाव कर रहा है या सेंटर हमारे पे दबाव बना रहा है। जो अलग राज्य है, लाइक साउथ के राज्य है, नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं, उनको उनको ऐसा नहीं लगेगा कि हमारे साथ गलत हो रहा है। उनमें अभी भी एक भावना है कि हिंदी बेल्ट के राज्यों के ज़्यादा फायदा दिया जा रहा है, हमारे साथ गलत होता है ये सब, तो ये सारी चीज़ें देखने को नहीं मिलेगी। तो इसलिए विकेंद्रीकरण को लागू करना है। साथ ही साथ में यहाँ पे राज्यों के जो प्रतिनिधित्व हैं वहाँ पर अनुपात होना चाहिए, रेशियो में होना चाहिए। कैसे कैसे आप है ना सीटों को बढ़ा दो, अभी आपकी पाँच सौ बावन सीटें, तो सीटों को इस प्रकार से बढ़ा दो कि यूपी की 80 से 100 भी हो जाए तो तमिलनाडु की भी सीटें बढ़े, केरल की भी सीटें बढ़े, और जो यहाँ पर एक सीट है वो भी बढ़े। तो इक्वल रूप से सबको अपना है ना प्रतिनिधित्व मिले, सब सबको अपना प्रेजेंट रिप्रेजेंटेशन मिले, इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिले। तो इससे क्या उनको लगेगा कि नहीं कि हमारे साथ में भेदभाव हो रहा है। देखो मेरे पास अभी 10 वोट है, ठीक है, मेरे पास अभी 10 रुपये है, दूसरा व्यक्ति उसके पास 50 रुपये है। अब डायरेक्ट उसको 100 रुपये दे दी जाएंगे तो मुझे लगेगा मेरे साथ हो रहा भेदभाव। इस प्रकार से उसको 100 रुपये दो ताकि मेरे पास 50 हो जाए, उसके पास 100, तो मेरे को थोड़ा कम होगा कि भाई है ना मेरे पास भी तो 50 हुए ना, उसके पास 100 हुए तो मेरे पास भी 50 हुए, मेरे को भी 40 का फायदा हुआ ना। तो इस प्रकार से होना चाहिए, ठीक है, किसी को ऐसे दुख ना हो। तो यही सारी बातें यहाँ पे लिखी गई है। आखिर ये निष्कर्षण निष्कर्षण और ये अपने कंक्लूजन में बात की गई है कि भारत एक संघीय स्वरूप है, वहाँ पर परिसीमन चुनौती है, लेकिन उस चुनौती का सामना करना है, ऐसी इस प्रकार से उसका सामना करना है कि हमारा जो संघवाद है वो मजबूती से लड़ खड़ा रहे, हमारा संघवाद टूटे नहीं, हमारा एक अलग प्रकार का संघवाद है, उसमें किसी भी प्रकार के ये सब चीज़ें देखने को न मिले। तो ये पूरा आर्टिकल परिसीमन के बारे में था। नेक्स्ट आर्टिकल के बारे में बात करी तो यहाँ पे है ये बात करी है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के बारे में, बट मैं इस टॉपिक को कवर नहीं करूंगा। भाई क्यों दे रखा है जब टॉपिक कवर ही नहीं करूंगा? इसका देखो सिंपल सा रीजन था। ये जो आर्टिकल था ना, ये प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के बारे में कम बात कर रहा था, इसमें पॉलिटिक्स ज़्यादा घुसा रखी थी। क्या पॉलिटिक्स थी? इसका इतना फ़ायदा हुआ है, जम्मू कश्मीर में इसका फ़ायदा देखने को मिला है। भाई वो चीज़ें नहीं है, हमें इसके बारे में जानना है, इसके फ़ायदे क्या है, इसके नुकसान क्या है, वे फॉरवर्ड क्या है, ये सिंपल सी बात पता होनी चाहिए। जम्मू कश्मीर में क्या किया, ये क्या किया, इतनी बातें पता नहीं होना चाहिए, इतने डिटेल में पूछते भी नहीं, और पॉलिटिक्स क्यों घुसाते हो, तो ये हम नहीं देखेंगे। ये है बुकर प्राइज से संबंधित। अब मैं एक सिंपल सी बात बताता हूँ, upsc है ना, कोई प्राइज है, कोई अवार्ड है, इस पर पहले क्वेश्चन नहीं पूछता था, लेकिन रिसेंट टाइम में इस पर 2-3 क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए ऐसे जो अवार्ड वगैरह है उसको हम देखेंगे। पर कितना देखेंगे, सबसे पहले अवार्ड किसको मिला है, पहला पॉइंट ये देख लेंगे। दूसरा, ये अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है और ये अवार्ड कहाँ दिया जाता है, कुछ कुछ इसके बेसिक पॉइंट इतना देखेंगे, डिटेल में इसको नहीं देखेंगे, सिंपल सी बात है, वो माइंड में रखना। तो ये बुकर प्राइज किसको मिला है, ये भी बुकर प्राइज मिला है सामंथा हार्वे को। सामंथा हार्वे को बुकर प्राइज मिला, पहला पॉइंट आपको पता होना चाहिए। बुकर प्राइज अभी किसको मिला है, सामंथा हार्वे को। किसके लिए मिला है, इन्होंने एक उपन्यास लिखा है, उपन्यास का नाम क्या है, उपन्यास का नाम है ऑर्बिटल। ऑर्बिटल नामक के ऑर्बिटल नामक का एक उपन्यास है, इसके लिए सामंथा हार्वे को मिला है बुकर प्राइज। इससे ज़्यादा चीज़ें हम नहीं देखेंगे, उपन्यास किससे संबंधित था, क्या था, नहीं देखेंगे, ठीक है। दो पॉइंट आपको पता चला, सामंथा हार्वे, ऑर्बिटल।
अब थीम क्या थी हमें कोई नहीं, मतलब जो भी थीम हो आप अपने पास रखो, आपको इंटरेस्ट है तो पढ़ लो, नहीं इंटरेस्ट है मत पढ़ो, मूवी बन जाएगी तब इसको देख लेना, ठीक है। बुकर प्राइज के बारे में बात करें तो ये एकल यानी कि सिंगल और साहित्य से संबंधित पुरस्कार है। ऐसा सिंगल पुरस्कार है जो साहित्य से और कथा साहित्य से संबंधित दिया जाता है। पहला पॉइंट आपको पता होना चाहिए। दूसरा, क्या ये किसी भी भाषा में लिखे उपन्यास को देता है? नहीं, ये ओनली इंग्लिश में लिखे उपन्यास को ही अवार्ड देने का काम करता है। मेन रूप से, जैसे कि मैंने एक कोई उपन्यास लिखा है, पहले लिखा हिंदी में, इंग्लिश में इसका अनुवाद कर लिया, क्या मेरे को ये बुकर प्राइज मिलेगा? नहीं मिलेगा। ये उन व्यक्ति को मिलेगा जिन्होंने इंग्लिश में है, डायरेक्ट मूल रूप से ही इंग्लिश में किसी ने कुछ लिखा है उसको ही मिलेगा। स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ उनसत्तर में स्थापना की गई थी। कहाँ पर है? पहले ये है ना राष्ट्रमंडल, जो इंग्लैंड से जुड़े हुए देश थे, जहाँ पर इंग्लैंड ने राज किया था, यूके यूनाइटेड किंगडम, उन देशों को मिलता था, लेकिन अभी सभी देशों को मिलता है। कहाँ पर? ये इंग्लैंड में दिया जाता है। तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया। सर्वश्रेष्ठ उपन्यास के लिए पुरस्कार दिया जाता है, कितने रुपए दिए जाते हैं हम नहीं देखेंगे। पात्रता क्या है, इंग्लिश में लिखा होना चाहिए, ठीक है, यूके आयरलैंड के अलावा कहीं भी प्रकाशित यहाँ पे होना चाहिए, बाकी कहीं का भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है जी। ये पॉइंट हम देख चुके हैं। नेक्स्ट, डिफेंस स्पेस एजेंसी के बारे में आगे देख लेते हैं। ये इसके बारे में आर्टिकल है, लेकिन ऑलरेडी डिस्कस भी कर चुके हैं, लेकिन यहाँ भी एक बार देख लेंगे। उसके, उससे पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं state of the cryosphere report 2024। इसकी रिपोर्ट है last ice global damage report आई है, मतलब स्टेट ऑफ द क्रायोस्फीयर 2024 की last ice global damage report आई है। तो सबसे पहले इसे प्रकाशित कौन करता है, ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। इसे प्रकाशित किया जाता है international cryosphere climate initiative ICCI, ICCI के द्वारा इसे प्रकाशित किया जाता है, समन्वित किया जाता है। इंटरनेशनल क्रायोस्फीयर क्लाइमेट इनिशिएटिव के द्वारा the state of the cryosphere report, जिसे last ice global damage report भी कहा जाता है, वो प्रकाशित की गई है। क्रायोस्फीयर क्या होता है? क्रायोस्फीयर एक बर्फ के है ना टुकड़े होते हैं, यानी बर्फ, बर्फ जमी हुई बर्फ होती है। ये जमी हुई बर्फ है काफी पुरानी हो, यहाँ का जो तापमान है वो जीरो डिग्री सेल्सियस हो। एक तो ये लंबे समय से जमी हुई होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने फ्रिज में बर्फ जमा दी और उसे क्रायोस्फीयर बोल दे। फ्रिज वाली बर्फ को क्रायोस्फीयर नहीं बोलेंगे। ये ऐसी बर्फ को बोला जाता है क्रायोस्फीयर जो लंबी समय से जमी हुई पड़ी हो, ऐसी बर्फ को क्रायोस्फीयर कहा जाता है, जिसका तापमान कितना हो, तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस हो। ठीक है जी, समझ में आ गया। अब इस प्रकार की बर्फ कहाँ देखने को मिलती है? ग्लेशियर है, आइस कैप है, ठीक है, कोई नदी जमी हुई है इस प्रकार, जैसे कि ग्रीनलैंड, आइसलैंड, अंटार्कटिक, हमारा हिमालयन रीजन, ये सारी जो चीज़ें हैं, ये सारे जो एरियाज हैं इनको क्रायोस्फीयर कहा जाता है। ये हमने देख लिया। अब रिपोर्ट में क्या चीज़ें आई वो हम नहीं देखेंगे, लेकिन इसमें रिपोर्ट में मेन चीज़ फोकस की गई है ना, वो किस पे की गई है, ये जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इसका असर है वो क्रायोस्फीयर रीजन पे भी देखने को मिलता है। किस प्रकार से टेम्परेचर बढ़ेगा, अब इसका असर क्या क्या होगा। पहले पॉल्यूशन बढ़ रहा है, पॉल्यूशन से क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये बर्फ़ है ये पिघलेगी। अब बर्फ़ पिघलेगी, इससे क्या होगा, ये देखो ये बर्फ़ है ग्रीनलैंड, माना कि ये कोई बर्फ़ वाला एरिया है, यहाँ पे पूरी बर्फ़ है, ये टेम्परेचर बढ़ा, ये बर्फ़ पिघली, तो यहाँ पे क्या आएगा, चट्टान आएगा। फिर यहाँ पे टेम्परेचर तापमान तो आ ही रहा है। अब पहले क्या होता था, बर्फ़ है ना, बर्फ़ पे कोई भी प्रकाश की किरण पड़ती है तो बर्फ़ इसको रिफ्लेक्ट करके वापस कर देता है, बर्फ़ इसको रिप्ले-, रिप्लेस करके वापस कर देता है। एल्बिडो वाला कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए कि बर्फ़ इसको रिप्लेस कर देती है। पर यहाँ पे अब क्या है, बर्फ़ तो पिघल गई, तो यहाँ पे पड़े कंकड़ पत्थर। और कंकड़ पत्थर होते हैं ना, ये प्रकाश की किरण को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, यानी कि जो प्रकाश लाइट आ रही है उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। अब एब्जॉर्ब करेंगे तो यहाँ पे क्या बढ़ेगी, गर्मी बढ़ती जाएगी। अब धीरे धीरे गर्मी बढ़ेगी तो ऑलरेडी ये पिघल रहा था, अब और तेजी से पिघलेगा, ठीक है, तेजी से पिघलेगा तो इसका नुकसान क्या होगा, सी लेवल राइज होगा, समुद्र में पानी है, जल स्तर है वो बढ़ेगा, ठीक है। साथ ही साथ में ये जो हमारे नॉर्थ पोल और साउथ पोल है, यहाँ का टेम्परेचर बढ़ेगा, इससे पूरा जो हमारा सिस्टम है वो बिगड़ जाएगा। जैसे कि Atlantic meridian over turning circulation है, एमओके, वो प्रभावित होगा, एमओ प्रभावित होगा तो हमारा सरकम पोलर जो करंट है वो प्रभावित होगी, तो पूरा सिस्टम ही बिगड़ जाएगा। आपका क्लाइमेट चेंज होगा, बारिश का पैटर्न चेंज हो जाएगा, तापमान बढ़ेगा, तो ये सारे प्रभाव है वो देखने को मिल सकते हैं। ओनली टेम्परेचर बढ़ने से, ओनली पॉल्यूशन से इतना सारा प्रभाव देखने को मिल सकता है। ऑलरेडी कहा जा रहा है जल स्तर में वृद्धि हुई है, बर्फ की चादरें हैं वो तेज़ी से पिघल रही है, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी देखने को मिल गई हैं। तो ये बेसिक पॉइंट है आपको क्रायोस्फीयर रिपोर्ट के बारे में और क्रायोस्फीयर के बारे में समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो डायमोनियम फॉस्फेट के बारे में। डायमोनियम फॉस्फेट डी ए एफ क्या होता है, डी एफ और क्यों है ये सुर्खियों में भाई। देखो भाई, पंजाब और हरियाणा के किसान है ना, वो करते हैं इसका उपयोग डी ए एफ का। अभी है वो मिल नहीं रहा इनको, इसलिए आ गया न्यूज़ में। न्यूज़ में आया तो पढ़ना पड़ेगा। क्यों पढ़ना पड़ेगा? बिकॉज की एग्जाम निकालना है, तो पढ़ लेते हैं। बात कर लेते हैं डायो, डायमोनियम फॉस्फेट की। तो ये क्या है? ये एक है फर्टिलाइजर, यानी ये एक उर्वरक है। पहला पॉइंट समझ में आ गया, डायमोनियम फॉस्फेट एक उर्वरक है। किससे बनता है? ये दो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? मैक्रो का मतलब होता है सूक्ष्म, न्यूट्रिएंट्स का मतलब होता है पोषक तत्व। इन दोनों से मिलता है मैक्रो, यानी मैक्रो यानी सूक्ष्म और न्यूट्रिशन मतलब पोषक तत्व, सूक्ष्म पोषक तत्व को कहा जाता है मैक्रो न्यूट्रिशन। अब ये कौन कौन से सूक्ष्म पोषक तत्वों से मिलकर बनता है, कौन कौन से मैक्रो न्यूट्रिएंट से मिलकर डायअमोनियम फॉस्फेट बनता है। तो पहला ले लो फॉस्फेट और दूसरा ले लो नाइट्रोजन। नाइट्रोजन और फॉस्फेट इन दोनों से मिलकर बनता है डायअमोनियम फॉस्फेट। दूसरा पॉइंट समझ में आ गया। पहला क्या, ये उर्वरक होता है। दूसरा दोनों मैक्रोन्यूट्रिएंट से बनता है, कौन कौन से, फॉस्फेट और न्यूट्री नाइट्रोजन। फॉस्फेट और नाइट्रोजन इन दोनों से मिलकर ये बनता है। दूसरा पॉइंट समझ में आ गया। तीसरा पॉइंट, ये घुलनशील होता है। घुलनशील मतलब बहुत ही जल्दी पानी में घुल जाता है, मिट्टी में घुल जाता है। अब घुलनशील होने का फायदा क्या है, प्लांट्स होते हैं वहाँ पे, ये मिट्टी में प्लांट्स होते हैं, वहाँ पर अगर इसको मिलाया जाएगा तो जल्दी से घुल जाएगा, जल्दी से घुल जाएगा तो प्लांट को जल्दी से फायदा हो जाएगा। तो इसलिए कहा जाता है ये प्लांट्स की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। ठीक है जी। अब इसके बारे में वितरण कैसे किया जाता है, पहले तो इसे उन्नीस सौ बानवे से पहले क्या करती थी गवर्नमेंट, खुद इसकी आपूर्ति करवाती थी, लेकिन अब गवर्नमेंट ने बोल दिया मार्केट तेरे पे डिपेंड करता है, तू चाहे वैसे इसको बेचो। अब है ना गवर्नमेंट इसमें इंटरफेयर नहीं करती है। तो डायअमोनियम फॉस्फेट सबसे पहले उर्वरक है। कौन से उर्वरक से मिलकर बना है, कौन से न्यूट्रिएंट से मिलकर बना है, फॉस्फेट नाइट्रोजन। बहुत ज़्यादा घुलनशील है, बहुत बेनिफिशियल है, सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाने वाला फर्टिलाइजर है। पहले गवर्नमेंट के अंडर में था, अब ये फ्री है। पॉइंट समझ में आ गया होगा। बोरिंग बिलियन के बारे में हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है। बोरिंग बिलियन है क्या, नाम से सुनो, बोरिंग मतलब बहुत ज़्यादा बोर करता है, बिलियन का मतलब है बिलियन, बिलियन मतलब करोड़ों साल पुराना। तो ये बोरिंग बिलियन है ना, बिलियन, ये करोड़ों करोड़ों साल पुराना एक युग था। बोरिंग बिलियन करोड़ों साल पुराना, बिलियन साल पुराना एक युग था, इसे कहा जाता है बोरिंग बिलियन। अब क्यों सुर्खियों में आया है, ठाले बैठे थे रिसर्चर्स, खोज कर ली उन्होंने कि भाई बताया इन्होंने कि इतिहास में जो बोरिंग बिलियन था ना वो इतना नीरस युग नहीं था। भाई हमें क्या फर्क था कि नहीं था, अब उसको क्या मतलब है यार, क्यों उसके पीछे पड़े हो, बार बार एक टॉपिक बढ़ा देते हो और फिर हमें पढ़ना पड़ता है। लेकिन पढ़ लेते हैं भाई। बोरिंग बिलियन एक युग था जो किससे साल 1.8 बिलियन से 800 मिलियन साल पुराना था, लेकिन अब हम पढ़ रहे हैं अभी भी, ठीक है, हमें कल को नहीं पड़ेगा, इनको बिलियन साल पुराने को पढ़ रहे हैं। अब कहा जाता है इस युग में ऑक्सीजन कम थी, जो इंसान वगैरह तो थे ही नहीं, जो जीव पाए जाते ना वो एक कोशिका के थे, सिंगल सेल वाले जीव थे। तो ये है ना जो बोरिंग बिलियन है, काफ़ी साल पुराना एक युग था। यहाँ पर जैविक गतिविधियाँ कम थी, ऑक्सीजन कम था, जीवन बहुत कम था, वायुमंडल में ऑक्सीजन कम था, जीव पाए जाते थे वो सिंगल कोशिका वाले जीव पाए जाते थे और इनकी ज़रूरतें बहुत कम थी। इतने साल पुराने बेचारे जीवों को कुछ नहीं चाहिए था, हमारी तरफ फ़ोन वो नहीं चाहिए थे, टेक्नोलॉजी नहीं चाहिए थी, उनको तो ऐसे ही पड़े रहते थे। नेक्स्ट है उमंग के बारे में, इंपॉर्टेंट है, क्यों सुर्खियों में है, जैसे भी हो हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हमें तो बस पढ़ना है क्योंकि सुर्खियों में है इसलिए हम पढ़ रहे हैं। उमंग के बारे में क्या पॉइंट याद रखना है, उमंग की फुल फॉर्म क्या है, तो पहला पॉइंट, उमंग की फुल फॉर्म याद करो। upsc पूछती है फुल फॉर्म, हाँ पूछ लेती है, यूपीआई के बारे में पूछ चुकी है और भी कहीं के बारे में पूछ चुकी है, तो यू इसके बारे में पूछ सकती है। फुल फॉर्म क्या है? Unified mobile application for new age governance. Unified unified mobile application for new age governance, unified mobile application for new age governance, unified mobile application for new age governance, याद रह जाएगा, रख लो याद। ठीक है, पहला पॉइंट याद कर लिया, फुल फॉर्म याद कर ली, unified mobile application for new age governance याद कर लिया। दूसरा पॉइंट क्या याद करें जी? दूसरा पॉइंट एक और याद कर लो, क्या? इसे केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय यानी कि माइटी मिनिस्ट्री और माइटी मिनिस्ट्री की मदद करी है राष्ट्रीय ई गवर्नेंस ई गवर्नेंस प्रभाग ने, यानी कि माइटी मिनिस्ट्री की साथ मिलकर राष्ट्रीय ई गवर्नेंस प्रभाग ने इसको बनाया है। तो माइटी प्लस राष्ट्रीय ई गवर्नेंस विभाग, इन दोनों ने मिलकर इसको बनाया है। किसने बनाया? माइटी प्लस राष्ट्रीय ई गवर्नेंस, माइटी प्लस राष्ट्रीय ई गवर्नेंस, माइटी प्लस राष्ट्रीय ई गवर्नेंस। माइटी मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्रालय, उन दोनों ने मिलकर इसको बनाया है। तो याद रहेगा, माइटी प्लस ई गवर्नेंस याद रह जाएगा, फुल फॉर्म याद रह जाएगी, unified mobile application for new age governance याद रह जाएगा। कर लो याद। क्या काम करती है? सिंगल प्लेटफॉर्म है, जो सरकारी जो भी सेवाएं होती है वो प्रोवाइड करवाती है। क्या क्या? पासपोर्ट सेवाएं हैं, पेंशन सेवा है, मौसम के बारे में, ये सारी चीज़ें बताती है उमंग ऐप। ठीक है जी, देख लिया हमने। बात करते हैं दूसरा, जल नियम 2024 के बारे में। जल नियम 2024 क्यों न्यूज़ में आया है, क्यों भी हो, हमें पढ़ना पड़ेगा। बात कर लेते क्या चीज़ है। देखो, एक हमारा एक्ट है water pollution and control act है, और एक हमारा water pollution and control rule है। ये दो चीज़ें अलग अलग है। तो अभी कुछ टाइम पहले क्या हुआ था, water pollution and control act है ना, इसमें किया गया था संशोधन, इस अधिनियम में संशोधन कर दिया गया। क्यों संशोधन कर दिया? पहले क्या था, आप जो वाटर के रूल है उसमें कुछ भी चेंजेस करोगे, कुछ भी उसे ब्रेक करोगे, कुछ भी उसका उल्लंघन करोगे तो आपको अपराधी घोषित कर दिया जाएगा और आपको हो जाएगी सजा। अब देखो भाई, इंसान है हम, थोड़ा बहुत तो हो ही जाता हमसे। यहाँ पे तो मर्डर वर्डर हो रहे हैं, तो मैं मर्डर वर्डर को सही नहीं ठहरा रहा हूँ, बट है ना, वाटर वगैरह के थोड़े बहुत अपराध किसी से हो जाते हैं, तो उसको अपराधी बनाकर उसको सजा देना, सरकार को लगा ये चीज़ें तो गलत है, इन चीज़ों के लिए सजा नहीं होनी चाहिए, इसकी चीज़, चीज़ के लिए जुर्माना होना चाहिए, दंड होना चाहिए। अब छोटी छोटी बातों के, बातों के लिए आप सजा देने लग जाओगे तो सारा भारत जेल में होगा, तो इतनी जेलें भी कम पड़ जाएगी। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इन चीज़ों के लिए जो सजा थी उसको हटाकर दंड का प्रोविजन कर लिया, यानी कि उस पर जुर्माना लगाया जाएगा। तो ये किस में किया गया था, हमारा जो अधिनियम था उसमें ये किया गया था। बाद में सरकार को एहसास हुआ कि अधिनियम तो हमने संशोधित कर लिया, अभी जो नियम है ना वाटर के, इस नियम को भी संशोधित कर देते हैं। तो अब नियम को भी संशोधित कर दिए थे। पहले उल्लंघनों के आधार पर सजा होती थी, उसको मुक्त कर दिया, जुर्माना लगा दिया। और जो नियम थी इसमें भी सेम सेम किए गए, इसमें भी जो उल्लंघन थी उसमें निर्धारित कर दिया गया, और उस उल्लंघन में जो अपराध था सजा थी, सजा को हटा दिया, अब उसकी जगह इनमें भी जुर्माना देना होगा। फायदा क्या होगा इसका? फायदा ये होगा कि एक तो न्यायालयिक प्रणाली होती है, अब छोटी छोटी बात पे सजा होगी तो सारे लोग क्या आगे जाएंगे, न्यायालय में जाएंगे, तो न्यायालय का बर्डन बढ़ेगा, तो ये बोझ है वो कम हो जाएगा। साथ ही साथ में फाइनेंशियल जो बोझ है वो अगर लगाया जाएगा किसी इंसान पे, दंड लगाया जाएगा बार बार, तो उसे लगेगा नहीं यार हमें है ना रूल नहीं तोड़ने हैं, क्योंकि बार बार पैसे देने सबको भी खारे लगते हैं, पसंद नहीं आते। नेक्स्ट है मिलीवम लार्वा के बारे में। मिली नहीं है, मीलवम लार्वा। मीलवम लार्वा क्या है? मीलवम लार्वा, मीलवम लार्वा है ये एक प्रकार का बैक्टीरिया है। अभी कहाँ से मिला है? अभी केन्या से मिला है। तो मीलवम लार्वा एक बैक्टीरिया है। क्या करता है ये बैक्टीरिया? ये बैक्टीरिया करता है प्लास्टिक होता है ना पॉलीस्टेराइन, उसको खाने का काम करता है। ये जो प्लास्टिक होता है पॉलीस्टेराइन, इसका उपयोग कहाँ होता है? पैकेजिंग में। कोई भी आप थैली वगैरह लेके आते हैं पैक करवा के, इसमें इसका उपयोग होता है पॉलीस्टेराइन का। काफ़ी स्ट्रांग होती है और ये लंबे समय तक पर जो हमारा पृथ्वी वहाँ पर पड़ी रहती है, हमारे जो भी जहाँ जहाँ आप डालोगे वहीं पड़ी रहेगी, क्योंकि ये नष्ट होती ही नहीं है। ठीक है, इस प्रकार की पॉलीस्टेराइन होती है प्लास्टिक। तो इसलिए क्या होता है, ये जो मीलवम है ये प्लास्टिक खाते हैं, ये प्लास्टिक को खाते हैं और उसको तोड़ देते हैं, यानी उसको नष्ट कर देते हैं। तो ये तो बहुत अच्छे हैं, हाँ भाई ये बहुत अच्छे हैं, मिलीवम को लाओ, प्लास्टिक को खिलाओ और अपना काम निकलवाओ। तो मिलीवम है वो पॉलीस्टेराइन यानी कि प्लास्टिक को खाते हैं, उसको नष्ट करने का काम करते हैं। कहाँ पर मिलते हैं? ये अफ्रीका में मिलते हैं। क्या ये अफ्रीका की मूल प्रजाति है? हाँ, ये अफ्रीका की मूल प्रजाति है। क्या ये अफ्रीका के बाहर मिलते हैं? हाँ, ये अफ्रीका के बाहर भी मिलते हैं। अफ्रीका में भी कहाँ मोस्ट ऑफ जो कुक्कुट पालन होता है, कुक्कुट पालन यानी कि जो कुक्कड़ मुर्गे वगैरह पालन जाते हैं, वहाँ पर ये देखने को मिलते हैं। ठीक है, ये इसके बारे में कुछ पॉइंट देख लिए, पॉलीस्टाइरीन के बारे में हम देख लिया है, काफ़ी मजबूत होता है, नष्ट नहीं होता है। ठीक है जी। नेक्स्ट, coaching इंडस्ट्री की हो गई लेनी देनी। क्या मतलब? coaching इंडस्ट्री के लिए एक बार फिर से कुछ दिशा निर्देश जारी कर दिए गए। क्या दिशा निर्देश जारी किए हैं? coaching वाले क्या करते हैं, झूठे देते हैं ऐड, भाई हमारी coaching में आओ हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन लो, हमारी coaching में आओ एक सीटी बाकी है, हमारी coaching में आओ हम दस दिन में ये सिखा देंगे। ऐसे झूठे ऐड मत करो, नहीं तो गवर्नमेंट ने बोला है हम आपको लगा देंगे बंद, हम आपको कर देंगे परमानेंटली बंद। आप हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दोगे नहीं दोगे या नहीं दोगे, बट हम जरूर आपको बाहर निकाल देंगे। तो अब ये नियम कौन लेके आया है? ये नियम लेके आया केंद्रीय उपभोक्ता प्रोटेक्शन यानी संरक्षण प्राधिकरण यानी authority, central consumer protection authority, केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण के द्वारा ये नियम लाए गए हैं। नियम हमने देख लिए, क्या छोटे मोटे नियम है। हम बात कर लेते हैं केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण के बारे में, सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी के बारे में। इसके बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 2019 में एक अधिनियम के द्वारा की गई, यानी कि ये एक स्टेचरी बॉडी हो गई, अधिनियम के द्वारा की गई है। कौन सा अधिनियम था? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के द्वारा इसकी स्थापना की गई है।
काम क्या करेगा? जो भी उपभोक्ता होते हैं उनके अधिकार होते हैं, कंज्यूमर के राइट होते हैं, उनका उल्लंघन करेगा, उनके साथ में झूठे वादे करेगा, गलत ऐड करेगा, तो उनको धरने का काम करेंगे, उनको पकड़ने का, उनको सजा देने का काम है। वो कौन करेगा? वो करेगा CCPA, consumer protection authority है ना, वो करेगी इसके संबंधित काम। नेक्स्ट है स्वास्तिक पहल के बारे में। क्यों भाई आई है न्यूज़ में, क्या हुआ अभी इस स्वास्तिक को? स्वास्तिक को ये चीज़ हुई है कि अभी है ना, हमारा जो ट्रेडिशनल नॉलेज होता है, पारंपरिक ज्ञान होता है, ये पारंपरिक नॉलेज, इससे संबंधित अभी एक सम्मेलन चल रहा था अंतर्राष्ट्रीय, वहाँ पर ये जो स्वास्तिक पहलन इसके बारे में भी बात करेगी कि इसने ये ये फायदे हुए हैं, इसलिए ये आ गई सुर्खियों में। अब सुर्खियों में आई तो हमें देखना पड़ेगा, क्योंकि हमारी तो किस्मत में जो भी न्यूज़ में आता है पढ़ना उसको हमें पड़ता है, तो पढ़ लेते हैं। स्वास्तिक क्या है फुल फॉर्म? फुल फॉर्म इतनी आपको याद नहीं रही तो कोई नहीं, छोड़ो इसको, फिर भी आप देख लो। वैज्ञानिक रूप से मान्य सामाजिक पारंपरिक ज्ञान, scientifically validate socialite traditional knowledge, ये इसकी फुल फॉर्म में याद रही तो ठीक है, नहीं तो कोई नहीं, छोड़ो। ये पॉइंट याद रखना, इसको किसने बनाया था, इस पहल को शुरू किसने किया था? इस पहल को शुरुआत किया गया था सी एस आई आर द्वारा, प्लस इसकी हेल्प करी थी एन I S P R ने। सी एस आई आर और N S P I R द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी, यानी कि वैज्ञानिक औद्योगिक अनुसंधान परिषद और राष्ट्रीय विज्ञान संचार एवं नीति अनुसंधान संस्था है, इन दोनों ने मिलकर इसकी शुरुआत की थी। C S I R, C S I R, N I S P R, C S I R, N I S P R, इन दोनों ने मिलकर इसकी शुरुआत की थी। उद्देश्य क्या थी इसका स्वास्थ्य पहल का? वही जो हमारा पारंपरिक नॉलेज है उसको बनाए रखना, उसको आगे बढ़ाना, वैज्ञानिक जो मान्यता उसको बढ़ावा देना, ये सारे काम थे। ये सारी चीज़ें देखने को मिली है इसके बारे में। नेक्स्ट बात करते हैं फिलीपींस के बारे में। न्यूज़ में हमें मैटर नहीं करता, लेकिन कहीं भी न्यूज़ था एक बार देख लेते हैं। कैपिटल कहाँ है? इसकी कैपिटल है मनीला, वनीला नहीं है, इसकी कैपिटल है वो मनीला है। तो फिलीपींस की, फिलीपींस की कैपिटल कौन सी है? मनीला है। बात करें फिलीपींस की तो ये तीन द्वीप समूह, तीन आइलैंड से मिलकर बना हुआ है। कौन कौन से तीन आइलैंड है? एक है लूजोन, ये इसका मेन आइलैंड है, ये लूजोन। दूसरा है इसका आइलैंड विसायस और तीसरा है Mindanao. Luzon, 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 Visayas, Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao, तीन आइलैंड से मिलकर फिलीपींस बना है। यहाँ पे माउंट कौन सा है? माउंट पिंटोब। यहाँ पे सबसे ऊंची चोटी किसी? माउंट एपो। कौन कौन सी रिवर है? मिंडनाओ वगैरह यहाँ पर रिवर है। ये तो फिलीपींस के बारे में देख लिया। कौन कौन सी सी से इसकी बाउंड्री लगती है? सेलेबस सी है, सुल्लू सागर है, साउथ चाइना सी है, बासी चैनल है। यहाँ पे देखो बासी चैनल है, साउथ चाइना सी है, यहाँ पे सुल्लू सागर है, ठीक है। यहाँ पे हमने सारे देख लिया, बासी चैनल, ये सब चीज़ें इनसे इनकी बाउंड्री लगती है। तो ये फिलीपींस के बारे में कुछ पॉइंट आप याद रखना। नेक्स्ट है डिफेंस स्पेस एजेंसी के बारे में।
अभी है ना इन्होंने अंतरिक्ष अभ्यास करवाया 2024, इसलिए न्यूज़ में आई है। और ये कहाँ पे हुआ था? ये दिल्ली में हुआ था। अंतरिक्ष अभ्यास क्या होता है? हमारे जो अंतरिक्ष में स्पेस स्टेशन है, ठीक है, हमारे कहीं सैटेलाइट वगैरह है, इन सब चीज़ों की रक्षा भी करनी होती है ना हमें। हमारे जो भी सैटेलाइट वगैरह है, जो भी साइबर अटैक वगैरह होती है, इनकी रक्षा करने के लिए कुछ होना चाहिए। तो इसकी रक्षा करने के लिए पहली बार भारत ने डिफेंस स्पेस एजेंसी ने अंतरिक्ष अभ्यास शुरू किया है, अंतरिक्ष अभ्यास कंडक्ट किया है। क्या होगा इस अंतरिक्ष अभ्यास में? हमारे जो भी सैटेलाइट है, जो भी स्पेस से रिलेटेड चीज़ें हैं, उनको सिक्योर करने का काम करेंगे। अलग अलग लोग आएंगे, जैसे आर्मी से, नेवी से, एयरफोर्स से, ये सारे लोग आएंगे, इसमें शामिल होंगे और ये इस चीज़ को देखने का काम करेंगे। इसमें खुफिया एजेंसी के लोग भी शामिल होंगे और किसी भी प्रकार से स्पेस से रिलेटेड कोई भी दिक्कत आती है, स्पेस वॉर होता है, तो उसमें इंडिया की हेल्प करने का ये काम करेंगे। तो यही देख लो, ये पहली बार इस प्रकार का ये काम हुआ है और ये एकीकृत करता है, पूरे स्टाफ इसमें मिलकर काम करते हैं, सारी आर्मी नेवी इन सब सारे लोग काम करते हैं साथ में। तो ये इसके बारे में था, उद्देश्य हमने देख ही लिए। अब हम बात करते हैं रक्षा अंतरिक्ष एजेंसी के बारे में, डिफेंस स्पेस और एजेंसी डीएसए के बारे में बात करें। हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु में। क्या काम करते हैं? ये सशस्त्र बलों के साथ में मिलकर काम करते हैं और हमारी संपत्ति उसको बचाने का काम करते हैं। इसमें आर्मी, नेवी और जो एयरफोर्स है, तीनों के लोग शामिल होते हैं। इसे 2012 में जो नरेश चंद्र टास्क फोर्स था उसके द्वारा इसकी सिफारिश की गई थी। 2018 में मोदी जी द्वारा इसे अनुमोदित किया गया है, यानी लागू कर दिया गया है। तो ये इसके बारे में था। उसके बाद हम देख लेते हैं भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन के बारे में। हमारा एक मकसद है कि हमारे है ना पृथ्वी से 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर हम एक स्पेस स्टेशन बनाएंगे जहां पर जाके हम रिसर्च, रिसर्च कर सके। और ये लक्ष्य हमारा 2028 का है कि 2028 में हम इस प्रकार का मिशन भेजेंगे। अभी जैसे नासा ने भी भेज रखा है ना अपना, वैसे हम भी भेजेंगे। हमारा स्पेस में एक मिशन होगा जहाँ पर हमें अंतरिक्ष स्टेशन होगा, जहाँ रुकेंगे, रिसर्च करेंगे, इस प्रकार का है। और इसमें जो 52 टन वजन होगा, ठीक है, 52 टन इसमें वजन होगा, 15 से 20 दिन तक इसमें रह सकते हो इस प्रकार के। इसमें क्या क्या होगा? क्रू कमांड मॉड्यूल होगा, हैबिटेट मॉड्यूल होगा, मतलब लोग रह भी सकते हैं, प्रोपुलेशन मॉड्यूल होगा, डार्किंग पोर्ट होगा, ये सारी चीज़ें इसमें होगी। फाइनली इसका स्टेशन है वो 2035 तक हो सकता है। ऑब्जेक्टिव क्या है? इसमें रिसर्च की जाएगी, न्यू न्यू टेक्नोलॉजी को देखा जाएगा, मौसम विभाग के बारे में पढ़ा किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल सकती है, ठीक है। ये इससे संबंधित क्वेश्चन था, क्वेश्चन आप देख सकते हो, ठीक है। ये इसमें आंसर भी देखा है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट जापान के बारे में क्या चीज़ है, जापान न्यूज़ में था, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। हम बात करते थे जापान की, तो जापान 4 आइलैंड से मिलकर बना है। कौन कौन से आइलैंड है? ये है क्यूशू, शिकोकू, ये है होन्शू और होकाइडो। तो आपको नंबर ऐसे भी होना चाहिए, नॉर्थ टू साउथ में भी पता होना चाहिए। बात करें नॉर्थ टू साउथ में, पहला नॉर्थ में कौन सा है? होकाइडो, फिर होन्शू, फिर शिकोकू, फिर क्यूशू, और साउथ से क्यूशू, शिकोकू, होन्शू, होकाइडो, ये 4 आइलैंड से मिलकर जापान बना है। सबसे बड़ा कौन सा है? सबसे बड़ा होन्शू है। इसकी कैपिटल कौन सी है? टोक्यो। ये कौन से आइलैंड पर है? ये होन्शू आइलैंड पे। और कौन सी कौन सी सिटीज़ है? नगोया सिटी है, योकोहामा है, टोक्यो है, ओसाका है, ये सारी सिटीज़ कहाँ पर? ये होन्शू पे। कौन कौन से सीवर है यहाँ पे? साउथ चाइना सी है, नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है, ये सारी बाउंड्री लगाती है जापान से। तो ये जापान के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट के कामराज के बारे में है, कौन थे? कांग्रेस के अध्यक्ष थे, तमिलनाडु के सीएम थे और इनको है ना किंग मेकर भी कहा जाता है। नेहरू के युग के बाद में इंदिरा जी को इन्होंने प्रधानमंत्री बनाया था, लाल बहादुर शास्त्री को इन्होंने प्रधानमंत्री बनाया था। एक इंपॉर्टेंट शख्स थे कांग्रेस के लिए। तो ये पूरा आर्टिकल इनसे संबंधित था। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। पीडीएफ चाहिए तो भाई टेलीग्राम से ले लो, बाकी आप अपने हिसाब से देख लो, पढ़ो, मेहनत करो, सिलेक्शन हो जाएगा। धन्यवाद।